अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम बताएंगे जो है जो बिहार शिक्षक भर्ती है, बिहार शिक्षक भर्ती, बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो Other State को क्या कर दिया है फॉर्म भरने के लिए, क्या सभी लोग क्या कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं, चाहे किसी भी स्टेट को, चाहे यूपी को है, चाहे झारखंड को है, अन्य सभी स्टेट के लिए क्या है एलिजिबल हैं। ठीक, तो देखिए इसमें कितनी वैकेंसियाँ हैं Other State के लिए, उसको देख लेते हैं। ठीक, इसका पूरा विस्तृत नोटिफिकेशन है। देखिए आप वहाँ जो भी फॉर्म भरेंगे, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हों, तो आप क्या है अनारक्षित मतलब जनरल वाले में फाइट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कितना पंद्रह हज़ार नौ सौ सैंतालीस पोस्ट है और सोलह हज़ार क्या है चालीस पोस्ट जो है अनारक्षित महिला के लिए। ठीक है, तो आप लोग मान के चलिए कितना पंद्रह सोलह तीस पैंतीस हज़ार सीटें आप लोगों के लिए फिक्स हैं। ठीक, कितनी और टोटल वैकेंसी कितनी अस्सी हज़ार है। ठीक है, अस्सी हज़ार है। ठीक, और आप लोग अगर ओबीसी में जनरल, यहाँ पे ओबीसी में हैं, उत्तर प्रदेश में ओबीसी में है, तो आप वहाँ पे जनरल में काउंट किए जाएंगे। ठीक, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे लिखी हुई हैं। ठीक है, देख लीजिए, मैं पूरा डिटेल से आपको सारी चीज़ें देखिए। यहाँ पे टोटल वैकेंसी कितनी कुल प-, कुल पद हैं, तो कितने हैं उन्यासी हज़ार नौ सौ तेरह, टोटल अस्सी हज़ार पकड़ लीजिए। ठीक है, ठीक समझ में आया सारी चीज़ें। मुझे बस दिखाना था कि हाँ आप लोग कैसे कैसे इसका आवेदन है। दो एक दिन में क्या होगा, विस्तृत इसका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, आप लोग ज़रूर आवेदन करिएगा। और एक दिक्कत थी, कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही थी, सर इसमें कौन-कौन आवेदन कर सकता है। ठीक, देखिए आप टीजीटी और पीजीटी पे आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो है क्या मांगा है, वहाँ पे जो है वहाँ का जो है टेट आपको क्या करना पड़ेगा, क्वालिफाई होना होगा, वही कर सकते हैं वहाँ पे टीजीटी पीजीटी के लिए। ठीक, तो आप और Other State के कोई भी उसमें अप्लाई नहीं कर सकता है। ठीक, आइए देख लीजिए यहाँ पे लिखा क्या, प्राथमिक, प्राथमिक विद्यालय, प्राथमिक विद्यालय में प्राथमिक विद्यालय के कोटि विद्यालय के अध्यापक तथा माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय के विद्यालय अध्यापक पद के लिए विषयवार आरक्षण रोस्टर समा संकेतित रूप से आयोग की वेबसाइट पे है। ठीक, इसमें जो सीटें क्या घटाई बढ़ाई भी जा सकती हैं, ये भी यहाँ पे लिखा है। यहाँ पे लिखा भारत का निवासी और बिहार का अस्थायी निवासी होना चाहिए, तो ये चीज़ें अब क्या हो चुकी हैं, ख़त्म हो चुकी हैं। ठीक, आप किसी भी भारत का निवासी सिर्फ होना चाहिए, ये सिर्फ है। ठीक, इतना ही लागू है। ठीक, प्राइमरी के लिए देखिए क्या है अर्हता, प्राइमरी के लिए, क्योंकि आप प्राइमरी में अप्लाई कर सकते हैं, देख लीजिए उसकी जो न्यूनतम आपको क्या होना चाहिए, आपका ग्रेजुएशन में जो है क्या पचास परसेंट होना अनिवार्य है। ठीक है, उच्च माध्यमिक स्तर पर प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में दो वर्ष का क्या होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए, अथवा पैंतालीस परसेंट के उच्च माध्यमिक स्तर पर या प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय क्या होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए, ये भी कहा है। और पचास परसेंट अंक के साथ उच्च, उच्च माध्यमिक की सारी चीज़ें आप क्या कर सकते हैं, वेबसाइट से इसके देख सकते हैं। ठीक, और बीएड वाले भी इसमें बीएड और जो सी टेट क्वालिफाई हैं, सी टेट, ठीक, और जिनका नहीं क्वालिफाई, जो अपेयरिंग में इस बार हैं और 20 अगस्त को लोग पेपर देंगे, तो वे जो है 31 तारीख तक उनकी परी इकतीस अगस्त 2023 तक उनकी क्या हो जानी चाहिए, परीक्षा हो जानी चाहिए, तब तक वो लोग क्या होंगे, मान्य होंगे, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट अपने नोटिफिकेशन और संशोधन करके चीज़ें, सारी चीज़ें लिखा हुआ है जो है बिहार आयोग, ठीक। तो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे मैंने डिटेल से बता दिया और आप लोग जल्द से जल्द क्या करेंगे, इसका जो है फॉर्म अप्लाई कर देंगे। सभी लोग जो इस बार लास्ट ईयर में हैं, बीएड बीएड जिनका लास्ट ईयर है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन लास्ट ईयर होना चाहिए। और जो इकतीस आठ दो हज़ार तेईस से पहले इनका रिजल्ट आ जाना चाहिए, वही क्या होंगे इसमें सेलेक्ट। अगर वो सेलेक्ट हो गए तो ही मान्य होगा, अगर उससे उसके बाद उनका रिजल्ट आता तो लोग मान्य नहीं होंगे। ये भी बात आप लोग विशेषकर ध्यान रखिएगा। और इस चैनल पर आपके सारी Classes आपको प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है, सारी Classes आपको क्या की जाएंगी, प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक। आइए प्राइमरी का थोड़ा सा मैं कक्षा नौ से दस तक, ठीक, कक्षा नौ दस से दस तक तो कोई मतलब नहीं आप लोगों के लिए, ठीक है, Other State वालों के लिए। प्रारंभिक स्तर पर, ठीक, एक मिनट कुछ और दिखा देते हैं क्या इसका सब्जेक्ट है, क्या सिलेबस है, क्या आपको पढ़ना है, वो सारी चीज़ें, आयु सीमा क्या होगी, सारी चीज़ें लिखा हुआ, आप अर्हता देख लीजिए जो है, ठीक, क्या क्या है, ठीक, भाषा अर्हता क्या होगी, इसका एक पेपर होगा, ठीक, पहला जो क्वालिफाइंग होगा फर्स्ट, ठीक, जिसमें क्या है पच्चीस और सेकंड वाले में, सेकंड भाग में कितने आएंगे, पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे। पेपर कितने का होगा, दो घंटे का होगा, प्राइमरी स्तर का मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, प्राथमिक स्तर पर जो है यह पत्र दो भागों में होगा, फर्स्ट एंड सेकंड में, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकंड में। फर्स्ट भाग में इंग्लिश रहेगी पच्चीस क्वेश्चन और सेकंड भाग में Hindi रहेगी, मतलब लैंग्वेज से रिलेटेड रहेंगे। और यह क्या होगा, इसमें लिखा ना, इस पत्र में अहतांक दोनों भाग को मिला करके कम से कम तीस प्रतिशत अंक आपको, मतलब सौ में से तीस प्रतिशत अंक आपको लाना अनिवार्य होगा, लेकिन इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। ये भी नीचे देखिए वेरीफाई किया, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। इसका सेकंड पेपर देख लीजिए, सेकंड पेपर में क्या, पेपर सेकंड जो 120 नंबर का वो भी होगा, ठीक है, 120 नंबर का दो घंटे का होगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, प्राथमिक विद्यालय के अध्यापकों के लिए एक से लेकर पाँच तक देखिए क्या दिया, इसमें जो प्राथमिक प्राथमिक गणित मतलब मैथ आएगी, ठीक है, मैथ मैं यहाँ पे सिलेबस भी मैथ आएगी और Reasoning आएगी, ठीक है, Reasoning भी आएगी, और आपका सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल और पर्यावरण क्या रहेंगे इसमें शामिल रहेंगे, ठीक, सभी क्या रहेंगे शामिल रहेंगे। और नीचे लिखा है सामान्य अध्ययन पत्र के प्रश्न प्राथमिक विद्यालय के पाठ्यक्रम एस सी आर टी से संबंधित रहेंगे, लेकिन इसका स्तर जो उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा, ठीक है। तो इंटर तक आएगा वो जो है इतिहास, भूगोल, Geography जो भी रहेगी वो पूरा आएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो 120 नंबर का आपका सेकंड पेपर होगा, इसी के आधार पे आपकी क्या बनेगी, मेरिट बनेगी। ये सारी चीज़ें आपको दिमाग में रखना है। ये Other State वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण था, तो मैंने वीडियो बना दिया और आप लोग फॉर्म जरूर भरिएगा, जरूर से जरूर भरिएगा, ठीक है। चलिए आगे आगे कुछ पॉइंट है उनको भी मैं बता देता हूँ, ठीक।
शुल्क जो है, शुल्क देख लीजिए कितना फॉर्म का शुल्क क्या लगेगा। शुल्क अभ्यर्थी प्रत्येक पद के लिए बायोमेट्रिक फीस दो सौ रुपये, ठीक, दो सौ रुपये तथा अलग अलग आरक्षण हेतु जिससे सामान्य वर्ग के हैं, अदर Other State के हैं तो आपका सात सौ पचास रुपये लगेगा। जो महिला हैं उनके लिए भी क्या लगेगा, दो सौ रुपये ही लगेगा, ठीक है, क्या लगेगा, दो सौ रुपये लगेगा। तो आप लोग फॉर्म जरूर भरिएगा, ठीक। ऑनलाइन परीक्षा तिथि पंद्रह छः दो हज़ार तेईस से बारह सात दो हज़ार, तो बारह इसकी last date है, देख लीजिए। फॉर्म की last date कब है वो भी देख लीजिए। तो फॉर्म की जो last date है वह जो पंद्रह छः दो हज़ार तेईस से स्टार्ट है और बारह बारह सात दो, तो जल्द से जल्द आप लोग फॉर्म भर दीजिएगा। उस पर थोड़ा सा संशोधन है, संशोधन बहुत जल्द हो जाएगा, दो चार दिन में आपकी साइट क्या हो जाएगी, स्टार्ट हो जाएगी, ठीक ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोग विस्तृत नोटिफिकेशन मेरे टेलीग्राम चैनल से आप लोग क्या कर सकते हैं, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। तो आप लोग वीडियो को शेयर करिएगा। बस इतनी जानकारी थी। आप लोग फॉर्म भर के और इस चैनल पे आप लोगों की Classes बहुत जल्द स्टार्ट कर दी जाएंगी, ठीक है। सारी सारी Classes जो है बिहार शिक्षक से जितनी भी रिलेटेड हैं वो सारा प्रैक्टिस सेट मैं यहाँ पे कराऊंगा, ठीक है। जिस जिस आप लोग प्रकाशन का कहेंगे सारे प्रकाशन का यहाँ पे क्या है प्रैक्टिस सेट करा जाए, क्योंकि आप लोगों के पास समय नहीं है, बहुत कम समय है। और इसकी छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस तारीख को इसका क्या, अगस्त को क्या इसका पेपर भी है, ये भी याद रखिएगा, ठीक। तो बहुत समय नहीं है। जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं, बिहार वाले पहले से तैयारी कर रहे थे, यहाँ भी क्लियर नहीं था कि यूपी वाले भरेंगे या नहीं, तो अब तो लागू हो गया। आज से ही आप लोग क्या करेंगे, पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।